iPhone 16 नया चमचमाता हुआ आपको मिल जाएगा पचास हजार रुपए का, 15 पैंतालीस हजार रुपए में, 14 चालीस हजार रुपए के अंदर आपको मिलेगा। लेकिन ये जो ऑफर है ना, ये एप्लीकेबल होगा 2025 की फ्लिपकार्ट अमेजॉन सेल पे। अभी चल रहा है 2024। यदि आप आईफोन लेना चाहते हैं तो यार इस बार भी आपके पास मौका है। फ्लिपकार्ट की big billion day sale, Amazon की ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल 27 तारीख से स्टार्ट हो रही है। iPhone 15 आपको मिल जाएगा केवल पचास हजार रुपए का। जो 14 है इसके लिए आपको चुकाने पड़ सकते हैं पैंतालीस हजार रुपए, और 13 तो यार अड़तीस हजार रुपए में आपको मिलने वाला है। और जो 12 है ना, ये आपको पड़ेगा तीस हजार रुपए का। लेकिन यहां पर थोड़ा सा कैच है, कैसे ये फोन इतना सस्ता आपको मिल सकता है, किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए और कौन सा आईफोन आज की डेट में काफी तगड़ा वाला है, इसके बारे में खुल के बात करेंगे। पक्का आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, ऐसा मेरा मानना है। मेरे पास iPhone 15 है, ये भी यार मैंने सेल में बाय किया है। ये जो एप्पल वॉच है ये भी मुझे बहुत सस्ती मिली है, और ये जो मैकबुक है ना, ये भी यार मैंने सेल के दौरान लिया है। तो मैं तो ऑलवेज सेल का इंतजार करता हूं। फ्लिपकार्ट अमेजॉन की जो सेल है ना, ये आ रही है 27 तारीख से। लेकिन जिनके पास प्राइम मेंबर है और साथ में फ्लिपकार्ट के प्लस मेंबरशिप आपने ले रखी है, उनके लिए जो सेल होगी ना, वो होगी 26 तारीख को, और यहीं पर सारा का सारा माल छट जाएगा। यदि आपको आईफोन बाय करना है सबसे सस्ते प्राइस में, तो भैया आपके पास ये दोनों चीज होनी काफी ज्यादा मस्ट है। धीरे धीरे करके जो फोन का प्राइस होता है ना, वो बढ़ जाता है। iPhone 15 आपको पहले दिन काफी सस्ता मिलेगा। हो सकता है 27 तारीख को जब सबके लिए सेल स्टार्ट हो, इस फोन का प्राइस पक्का बढ़ेगा। तो भाई आप कहीं ना कहीं से जुगाड़ करिएगा, और ये जुगाड़ आप कर लेंगे, आपके ही पैसे बचेंगे। सेकेंड चीज, बैंक डिस्काउंट, वो भी दोनों वेबसाइट में अलग-अलग है। एसबीआई काम करेगा अमेजॉन में, और जो एचडीएफसी है ना, ये बिंदास यार आपको डिस्काउंट देगा फ्लिपकार्ट में। तो भैया कहीं ना कहीं से कार्ड उपलब्ध करा लेंगे तो यार आपके एक्स्ट्रा पैसे बचेंगे। एक और यार इन्होंने गेम खेला है, जो एक्सचेंज बोनस है ना, उसके बाद ही यार आपको और भी कमाल का डिस्काउंट मिलेगा। यदि आपके पास कोई पुराना वाला फोन है तभी आपको आईफोन का 15 पचास हजार रुपए के अंदर मिलेगा। मतलब कहीं ना कहीं कार्ड डिस्काउंट, बोनस डिस्काउंट के बाद ही यार आपको जो फोन होगा ना, वो काफी अच्छे वाले प्राइस में मिल सकता है। देखिए आपका बजट है तीस हजार रुपए के अंदर, आईफोन के काफी भारी वाले भक्त हैं, केवल लेना चाहते हैं आईफोन, तो यार आपको मिल सकता है आईफोन का 12, वो भी अंडर 30 के बैंक ऑफर एक्सचेंज बोनस के साथ। यहां पर सबसे बड़ी वाली जो दिक्कत है ना, वो है स्टोरेज की। मात्र आपको चौसठ जीबी से ही काम चलाना पड़ेगा। आज की डेट में चौसठ जीबी काफी कम है।
लेकिन आपकी जो नीड है ना आईफोन की वो पूरी हो जाएगी। आपने बहुत ज्यादा वीडियो रिकॉर्ड कर लिया, बहुत सारी फोटो क्लिक कर ली, बार बार व्हाट्सएप में अपडेट आ गया, तो ये फोन आपको रुला भी सकता है। बैटरी बैकअप यार मैं डिसेंट ही कहूंगा, बहुत ही कमाल का तो नहीं है। लाइटनिंग वाला ही पोर्ट आपको मिल रहा है, मतलब टाइप सी भी आपको नहीं मिलता है। ऊपर की तरफ नॉच नहीं, नौचा ही है। और आज की डेट में 60 हर्ट्ज यार आपको नॉन प्रो मॉडल में प्रोवाइड किया जा रहा है, चाहे वो आईफोन का 12 हो, चाहे वो नया वाला आईफोन का 16 हो। लेकिन यहां पर सबसे कमाल की जो चीज है ना वो है पीछे वाला कैमरा, जिनको व्लॉग करना है मेरे हिसाब से ये कैमरा आपको काफी बिंदास लगने वाला है। मतलब तीस हजार रुपए के अंदर इकलौता आईफोन का जो आपको वेरिएंट मिल सकता है ना वो है आईफोन का 12। iPhone 13 का भी प्राइस आ चुका है अमेजॉन में अड़तीस हजार रुपए में। मेरे हिसाब से काफी अच्छी वाली डील हो सकती है। देखिए चाहे वो 12 हो, 13 हो, 14 हो, तीनों फोन देखने में बिल्कुल सेम से लगते हैं। आगे की तरफ जो नौचा है वो भी बड़ी वाली है, 60 हर्ट्ज का यार आपको डिस्प्ले मिल जाता है, लेकिन कैमरा थोड़ा सा अपग्रेड है, अच्छा वाला आपको प्रोसेसर भी मिल जाता है, और जो यार पकड़ने में फील है ना ये भी आपको काफी प्रीमियम लगेगा। बट ये जो फोन है ना ये आपको थोड़ा सा ग्लॉसी लग सकता है। पहले से काफी बेहतर बैटरी भी आपको प्रोवाइड करी जा रही है। तो आईफोन का 13 मेरे हिसाब से अड़तीस हजार रुपए के अंदर काफी कमाल का विकल्प है, चाहे वो डिस्प्ले हो, चाहे वो डिजाइन हो, चाहे वो बैटरी हो, चाहे तो यार और कोई चीज हो। लेकिन यहां पर भी आपको लाइटनिंग पोर्ट ही दिया जा रहा है। सभी आईफोनों में आपको कोई भी चार्जर नहीं मिलता है, अलग से आपको चार्जर भी बाय करना पड़ सकता है। लेकिन जो लाइटनिंग पोर्ट वाली केबल है ना वो आपको बॉक्स के अंदर प्रोवाइड करी जा रही है, तो अलग से आपके पैसे भी लगेंगे चार्जर के लिए। पैंतालीस हजार रुपए में आईफोन का 14 मिल सकता है। क्या आपको 14 की तरफ जाना चाहिए? ये सबसे बड़ा वाला क्वेश्चन है। देखिए 12, 13, 14 में अंतर तो नहीं है, लेकिन जिनका बजट कम है ना, मैं तो आपको यही कहूंगा iPhone 13 बाय करें, बट आप थोड़ा सा बजट को ऊपर करके 15 बाय करेंगे, आपको और भी बहुत ही कमाल की चीज मिल जाएगी। और 14 मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा चला भी नहीं है, बट पिछले साल सेल में यार ये फोन बिक गया है और बहुत सारे इंडिया में यूजर हैं जो सेल का इंतजार करते हैं, क्योंकि फ्लिपकार्ट में आईफोन ही सबसे तगड़ा बिकता है। सिंपल, मैं आपको यही कहूंगा बजट को ऊपर ले जाइए और बाय करें आईफोन का 15। पचास हजार रुपए के अंदर एक्सचेंज बैंक ऑफर लगा के आईफोन का 15 मेरे हिसाब से बहुत ही गदर वाला फोन है। पहले ग्लॉसी वाले फिनिश में फोन आता था, लेकिन 15 में आपको यार मैट वाला फिनिश मिल रहा है। देखने में बहुत ही प्यारा है। फोन का जो वजन है वो भी बहुत ज्यादा नहीं है, काफी कॉम्पैक्ट वाला आपको डिजाइन मिल रहा है। मतलब डिजाइन के मामले में इस फोन को आप फेल नहीं कर सकते। आगे की तरफ आपको 60 हर्ट्ज वाला ही डिस्प्ले प्रदान किया जा रहा है, लेकिन सही है, मुझे अभी तक यार यूज करने के दौरान दिक्कत तो नहीं हुई है।
ऊपर की तरफ आपको यार जो आईलैंड वाली चीज मिल रही है ना, ये भी iPhone 15 को अलग बना देती है, अच्छा वाला फीचर है। और अब आपको लाइटनिंग पोर्ट भी नहीं प्रोवाइड किया जा रहा, कोई भी यार आप पुराना वाला टाइप सी चार्जर का इसमें यूज कर सकते हैं, अलग से चार्जर हो सकता है आपको बाय ना करना पड़े, यहां पर भी आपके पैसे बच जाएंगे। और मेरे हिसाब से इस फोन का जो प्रोसेसर है वो भी अभी तक तगड़ा है, लेकिन अभी एक प्रॉब्लम हो चुकी है मेरे फोन में। जो अपडेट आया ना iOS 18 का, इसको यार करने के बाद जो बैटरी हेल्थ है वो 97 में पहुंच चुकी है, पहले 100% थी। मतलब कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर के बाद बग आते रहते हैं। और मैं तो बाहर जितने भी वीडियो रिकॉर्ड करता हूं ना आउटडोर के, वो iPhone 15 से ही रिकॉर्ड करता हूं। 4K 60 FPS में क्या स्मूथ वीडियो आता है, कलर साइज बहुत ही कमाल का है। व्लॉग करना है ना पचास हजार रुपए के अंदर, दूसरा फोन भूल जाइए, आईफोन का 15 पक्का उठा लीजिए। आज की डेट में जो आईफोन काफी ज्यादा बमचक है वो है आईफोन का 15 पचास हजार रुपए के अंदर। काश यार 14 आपको मिल जाता है चालीस हजार रुपए के आसपास, तो आप जा सकते हैं 14 में, नहीं तो बाय करें आईफोन का 13। चालीस हजार रुपए में नहीं मिल रहा iPhone 14, उसको हटाइए और आईफोन का 15 ले लीजिए। और मैं तो आपको यही कहूंगा, झांसे में मत आइए, बजट है तभी बाय करें, किसी से मांग मूंग के फोन को लेंगे ना, अच्छी बात नहीं है। आपके दिमाग में कोई और सजेशन है, कुछ भी आप बताना चाहते हैं, वो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, यहीं से जाके बाय करिए। और बस यही कहूंगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चमचमाते रहिए। इस वीडियो को पक्का सब तक शेयर करिएगा ताकि उनको भी पता चले कौन सा फोन कितना कमाल का है। चलिए यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।